जय हिंद बच्चों, एन रहमान फिजिक्स क्लास में आपका स्वागत है। तो आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं जेई और नीट के लिए न्यूमेरिकल की शुरुआत कर रहे हैं। तो क्लास ट्वेल्थ का आज का जो न्यूमेरिकल है वो बेस्ड है क्लास ट्वेल्थ के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर, जिसका नाम है Quantization of charge. इस पर बेस्ड पाँच एग्जाम्पल्स हम लोग देखने वाले हैं, पाँच न्यूमेरिकल्स देखने वाले हैं, पाँच अलग-अलग टाइप के एक ही फॉर्मूले पर कौन-कौन से किस-किस टाइप के न्यूमेरिकल्स आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उन न्यूमेरिकल्स को हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं बच्चों। ठीक है, तो देखिए बोर्ड पर आपके सामने वो पाँच प्रश्न दिए हुए हैं। जो पाँच प्रश्न, जो पाँच न्यूमेरिकल्स हम लोग आज सॉल्व करने वाले हैं, वो पाँच न्यूमेरिकल्स आपको बोर्ड पर लिख दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर एक से स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर एक जो है बच्चों वो क्या है? फ्रॉम अ न्यूट्रल बॉडी, किसी उदासीन वस्तु से ten to the power six electrons are removed. अगर किसी न्यूट्रल बॉडी से बच्चों दस के पावर छह इलेक्ट्रॉन हमने हटा दिया है, त्याग दिया गया है, तो उस पर कितना चार्ज होगा? ठीक है, तो Quantization of charge का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, Q बराबर होता है plus minus N E quantization of charge, यानी किसी भी बॉडी पर जो चार्ज होता है वो इलेक्ट्रॉन के चार्ज के इंटीग्रल मल्टीपल के रूप में पाया जाता है, इंटीग्रल मल्टीपल के रूप में बच्चों पाया जाता है। ठीक है, जिसको हम लोग Q बराबर प्लस माइनस एन ई के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, फॉर्म में। अब देखिए बच्चों, क्वेश्चन हमारा ये है कि एक न्यूट्रल बॉडी है, तो उस न्यूट्रल बॉडी से क्वेश्चन नंबर एक का सॉल्यूशन होगा कि एक न्यूट्रल बॉडी है, उससे हमने n बराबर ten to the power six electrons को रिमूव करना है, हटाना है, तो हटाने में कितना चार्ज आएगा हटाने से, तो E का वैल्यू फिक्स होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, और Q बराबर निकालना है वॉट. तो since electrons are, electrons are removed, electrons को क्या किया गया बच्चों, हटाया गया है। ठीक है, तो जब इलेक्ट्रॉन का को हटाया जाता है किसी बॉडी से, इलेक्ट्रॉन रिमूव होता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन का त्याग होता है, तो उस पे पॉजिटिव चार्ज होता है, और अगर कोई न्यूट्रल बॉडी इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेगा बच्चों तो उस पे निगेटिव चार्ज होगा। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिमूव हो रहा है, that means यहाँ पे जो Q बराबर लेंगे वो प्लस एन ई लेंगे, तो Q बराबर प्लस एन ई, एन के जगह पर ten to the power six into one point six into ten to the power minus nineteen coulomb बच्चों, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या करते हैं, बिना पावर वाले को बिना पावर वाले से गुना करेंगे और पावर वाले को पावर वाले से। बड़ा सिंपल है लॉजिक कि बिना पावर वाले को बिना पावर वाले से, पावर वाले को पावर वाले से। तो देखो यहाँ पे बिना पावर वाला तो ये अकेला है तो 1.6, और यहाँ देखो 10 to the power minus nineteen और यहाँ पे है प्लस सिक्स पावर वाला, तो 19 यानी 19 कर्जा है, उसमें से आपने 6 कर्जा सधा दिया किसी का, किसी का डेप्ट आपने 6 सधा दिया, तो बताइए कर्जा और कितना बच गया, तेरह, थर्टीन। तो Q यानी कि अगर हम किसी बॉडी से from a neutral body 10 to the power six electrons are removed, अगर इस पर से हम अगर 10 के पावर 6 इलेक्ट्रॉन को हटा लेते हैं तो कितना चार्ज हो जाएगा, तो बच्चों उस पर चार्ज हो जाएगा, Q बराबर एन ई से निकालेंगे तो Q बराबर एन ई से, Q बराबर एन ई, N का वैल्यू हमने पुट किया, E का वैल्यू पुट किया और दोनों को मल्टीप्लाई करके कितना आ गया हमारा 1.6 point six into ten to the power minus thirteen coulomb. ठीक है, पहले प्रश्न का ये आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, अब चलते हैं बच्चों दूसरे प्रश्न के आंसर की ओर। ठीक है, तो मैं प्रश्न लिखा रहने दे रहा हूं और ये जो आंसर है इसको मैं हटा रहा हूं। इसी फॉर्मूला पर बेस्ड है ये सारे प्रश्न बच्चों। चलिए अगला प्रश्न, दूसरा प्रश्न क्या है, ध्यान से देखिए बोर्ड पर दूसरा प्रश्न क्या है बच्चों। प्रश्न संख्या दो, क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है कि कैलकुलेट द चार्ज, आवेश की गणना करें, चार्ज का कैलकुलेशन करें। If 10 to the power 5 electrons have been added, अगर 10 के power 5 electron, 10 to the power 5 electrons अगर किसी बॉडी में हमने जोड़ दिया है, जोड़ दिया गया, तो इलेक्ट्रॉन जब जुड़ जाएगा तो आवेश क्या होगा, चार्ज क्या होगा, निगेटिव होगा बच्चों, चार्ज निगेटिव होगा। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले तो सेकंड का जो सॉल्यूशन होगा बच्चों उसमें n लिखेंगे कि n हो गया 10 टू दी पावर 5 E हो गया 1.6 point six into ten to minus nineteen coulomb, तो Q बराबर वाट। अब सोचो यहाँ पे सिंस इलेक्ट्रॉन्स आर एडेड, इलेक्ट्रॉन्स को क्या किया गया है बच्चों? एडेड किया गया है, जोड़ा गया है, इलेक्ट्रॉन जोड़ा गया है। तो जब इलेक्ट्रॉन को जोड़ेंगे तो चार्ज निगेटिव होगा, बिकॉज इलेक्ट्रॉन निगेटिव पार्टिकल है। तो जब आप में कोई निगेटिव आएगा तो आप निगेटिव बन जाएगा, और निगेटिव का आप त्याग कीजिएगा, आप अपने बॉडी से निगेटिव को हटाओगे तो क्या बन जाओगे? पॉजिटिव बन जाओगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, Q बराबर माइनस एन ई लेंगे, तो Q बराबर माइनस एन का वैल्यू कितना हुआ, ten to the power five, E one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. फिर वही बात, बिना पावर वाले को बिना पावर वाले से, तो माइनस वन पॉइंट सिक्स अकेला है, ये ज्यों का त्यों हो जाएगा। उसके बाद 19 है, ten to the power minus nineteen, और ये ten to the power plus five, तो ये हो जाएगा ten to the power minus fourteen coulomb. This is the answer. बहुत आसान है, आप अच्छे से समझेंगे। टॉपिक वाइज जो न्यूमेरिकल बन सकता है, हम सारे टॉपिक वाइज हर दिन एक एक टॉपिक पे न्यूमेरिकल आपके लिए लेकर आएँगे बच्चों, ठीक है, ताकि आप नीट और जेई के लिए जो आपका प्रिपरेशन है वो अच्छा हो जाए। साथ ही साथ बोर्ड एग्जाम में आप अगर सीबीएसई बोर्ड या बिहार बोर्ड में से किसी बोर्ड से भी हैं तो आपका बोर्ड एग्जाम तो अच्छा होगा ही होगा। ठीक है बच्चों, चलो अब चलते हैं प्रश्न संख्या तीन पे, क्वेश्चन नंबर थ्री पर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है बच्चों। क्वेश्चन नंबर थ्री है, बहुत आसान क्वेश्चन है ये भी। कैलकुलेट, गणना कीजिए, कैलकुलेट हाउ मैनी इलेक्ट्रॉन्स, कितने इलेक्ट्रॉन्स को मे बी रिमूव, हटाया जाए फ्रॉम अ बॉडी, किसी वस्तु में से, बॉडी में से, जिससे उस पर प्लस वन कुलाम चार्ज हो जाए। ठीक है बच्चों, किसी बॉडी से calculate how many electrons may be remove from a body so that it may have plus one coulomb charge, ताकि उस पे plus one coulomb charge produce हो जाए। इसके लिए हमें उससे कितना इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करना होगा। तो चलो बच्चों, सबसे पहले थर्ड क्वेश्चन का सॉल्यूशन हम लोग बनाते हैं। क्यू दे दिया आपको प्लस वन कुलाम, ई का वैल्यू आपको पता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb.
एन निकालना है what, since Q बराबर क्या होगा, प्लस एन ई होगा, तो एन बराबर क्यू बाय ई, ठीक है। प्लस क्यू, क्योंकि यहाँ देखिए चार्ज ऑलरेडी प्लस दिया है, ठीक है। तो N is equal to Q, Q का मान लेंगे one coulomb by one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Coulomb से कुलाम क्या हो जाएगा, कैंसिल, है ना, कट गया, कुलाम से कुलाम स्वाहा। अब देखो बच्चों, ये जो पावर है निगेटिव, तो बटा से अगर शटा में जाएगा तो ये पावर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, और यहाँ से पॉइंट हटाएँगे तो ऊपर ten by sixteen into ten to the power nineteen, ठीक है। और इससे इसमें डिवाइड देंगे, एक जीरो इसको दे दिए, हंड्रेड हो गया, तो आ जाएगा six point two five into ten to the power eighteen, ठीक है। क्योंकि यहाँ हमने क्या किया है बच्चों, एक जीरो इसको दे दिया तो ये हो गया वन हंड्रेड बाई सिक्सटीन, सिक्सटीन से वन हंड्रेड में डिवाइड दिए सिक्स पॉइंट टू फाइव, और ये नाइनटीन था, एक जीरो इसको दे दिया तो बच गया एटीन। ओके, अगर हमको एक कूलम चार्ज प्रोड्यूस करना है किसी बॉडी पर, तो इसका मतलब उस बॉडी से हमको six point two five into ten to the power eighteen electrons remove करना होगा, ठीक है बच्चों। और अगर माइनस वन कूलम चार्ज लाना है तो इतना ऐड करना होगा, कॉमन बात। चलो बच्चों, उम्मीद है इसमें आपको प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर। बच्चों हम क्वेश्चन पहले अभी भी लिख सकते थे, लेकिन आपका वीडियो शॉर्ट हो, छोटा वीडियो बने, इसके लिए हमने आपके लिए पहले से क्वेश्चन लिख दिया था, ताकि आप लोग को ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करना पड़े, क्योंकि इस क्वेश्चंस को फिर लिखना पड़ता तो थोड़ा सा टाइम टेकन होता, ठीक है। आप सजेस्ट करेंगे प्लीज़, आप कमेंट में बताएँगे कि आपको क्वेश्चन के साथ साथ आंसर चाहिए या इस तरह से, जैसे मैंने आज पाँच क्वेश्चन लिख दिया फिर उसका आंसर बता रहा हूँ वन बाय वन, तो उस तरह से चाहिए या क्वेश्चन के साथ आंसर चाहिए, आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। मैं आपको, अ, उसी आधार पर, उसी के बेस पे हम आपको नेक्स्ट वीडियो बनाएँगे, ठीक है। क्योंकि जेई और नीट के लिए हमारा जो वीडियो है न्यूमेरिकल का स्पेशली वीडियो, वो एवरी डे आने वाला है आपके लिए, ओके। साथ ही साथ अगर आप सी यू ई टी का भी एग्ज़ाम देते हैं उसमें भी आपको काम आएगा। चलो बच्चों, फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, how many electrons should be added, how many electrons should be added, कितना इलेक्ट्रॉन जोड़ा जाए।
है ना, to be added to a body so that it may have minus two coulomb charge, ताकि उस पे minus two coulomb charge produce हो जाए। So come to the point, solution होगा बच्चों, ये फोर नंबर का सॉल्यूशन है कि हमने क्या पूछा, n is equal to what, but Q is equal to minus two coulomb, E is equal to one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक है। तो हमको निकालना है जो n is equal to क्या होगा, माइनस क्यू बाई ई हो जाएगा बच्चों, क्योंकि अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ एडेड किया जा रहा है, तो Q is equal to minus N E, तो n is equal to हो जाएगा माइनस क्यू बाई ई। अब यहां से देखो बच्चों, माइनस फॉर्मूला वाला और एक इसके साथ जो चार्ज के साथ माइनस है, तो minus two coulomb by one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, minus minus plus हो गया, तो हो गया ये twenty by sixteen into ten to the power nineteen, coulomb से कुलाम स्वाहा, है ना। अब देखो बच्चों यहाँ पे पॉइंट हटाए तो ऊपर जीरो दिए, सोलह से इसमें डिवाइड देंगे ट्वेंटी में, तो सोलह एकम सोलह बच गया चार, सोलह दूना बत्तीस, सोलह पंचे अस्सी, गुने दस के power ten to the power nineteen हो गया। यानी कि अगर माइनस टू कूलम चार्ज आपको प्रोड्यूस करना है किसी बॉडी पर, तो आपको इतना इलेक्ट्रॉन यानी कि one point two five into ten to the power nineteen electrons add करना पड़ेगा उस बॉडी में, तब जाकर उस बॉडी पर minus two coulomb charge produce होगा। क्लियर? यहां पॉजिटिव क्यों आया? क्योंकि ये बटा से कहां गया, सटा में। ओके, और वैसे भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होगा बच्चों वो कभी भी तो निगेटिव में, पॉइंट में पॉसिबल नहीं है। और हमारा अंतिम प्रश्न जो पांच नंबर है वो इसी पर आधारित है। चलो बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, can a body have a charge of four point eight into ten to the power minus eighteen coulomb. क्या किसी बॉडी पर ये जो चार्ज दिया हुआ है 4.8 point eight into ten to the power minus eighteen coulomb charge possible है, ये हमको चेक करना है। तो क्या पॉसिबल है या नहीं है, चलिए इसको चेक करते हैं। सबसे पहले फिर से आइए, आपको क्या दे दिया, Q दे दिया बच्चों, फाइव नंबर का सॉल्यूशन हम लोग देख रहे हैं। Q दे दिया आपको 4.8 point eight into ten to the power minus eighteen coulomb. E का वैल्यू फिक्स है बच्चों 1.6 point six into ten to the minus nineteen coulomb, और n निकालना है हम लोग को, पहले चेक कर लेना है, तो चूंकि n is equal to Q by E हो जाएगा, तो Q के जगह पर 4.8 point eight into ten to the power minus eighteen coulomb by 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. Coulomb से कूलम कैंसिल, सोलह तिया अड़तालीस, तो तीन गुने दस के पावर माइनस अट्ठारह गुने दस के पावर प्लस उन्नीस, क्योंकि बटा से सटा में जाएगा तो पावर निगेटिव से पॉजिटिव हो जाएगा बच्चों, ठीक है। तो यहां देखो थ्री तो थ्री देंगे, यहां नाइनटीन में से एट माइनस एटीन गया तो टेन के पावर वन बचेगा, दैट मीन्स टेन ओनली लिखेंगे, ten into three is equal to thirty, जो कि एक इंटीजर है बच्चों, पूर्ण संख्या है, इंटीजर है। तो अब इसका मतलब है कि ये पॉसिबल है, yes a body have a charge of इतना, ठीक है, तो इतना चार्ज पॉसिबल है ये हम कह सकते हैं, बिकॉज ये पूर्ण संख्या आ गया। अगर ये डेसिमल में आता है बच्चों, अगर ये फ्रैक्शन में आता, so it is not possible, क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कभी भी फ्रैक्शन में नहीं होगा, वो जब भी होगा इंटीजर के रूप में होगा। Okay, so these are the five numerical based on Quantization of charge Q बराबर plus minus N E. Okay, उम्मीद है बच्चों आपको इसमें प्रॉब्लम नहीं होगी। <coughs> और नेक्स्ट हमारा जो कल वीडियो आएगा वो आएगा डेंसिटी ऑफ चार्ज पे, numerical based on density of charge. <coughs> हम लोग हर एक टॉपिक पे कुछ न्यूमेरिकल्स देंगे ताकि आप वो न्यूमेरिकल्स को आसानी से एग्जाम में सॉल्व कर सके। ठीक है बच्चों, तो ट्वेल्थ क्लास में हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से स्टार्ट किए हैं और एलेवेंथ क्लास में जो न्यूमेरिकल होगा वो यूनिट और डायमेंशन से स्टार्ट होगा। तो अगर आप नीट की परीक्षा देना चाहते हैं, जेई की मेंस की परीक्षा देना चाहते हैं, सीयूईटी की परीक्षा देना चाहते हैं, या ऐसे भी जो भी डिफेंस एकेडमी है उसकी परीक्षा देना चाहते हैं जिसमें न्यूमेरिकल्स रहता है, तो सारे एग्जाम के लिए आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और आप इन सारे न्यूमेरिकल्स का प्रैक्टिस करें ताकि आपका क्वेश्चन बन जाए। ओके, तो देखते रहिए एन रहमान फिजिक्स क्लासेस। मिलते हैं अगले वीडियो में बच्चों, ठीक है। तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लें ताकि आपको जब भी हमने वीडियो अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, है ना। तो तैयार रहे अगले वीडियो के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद बच्चों। ओके, थैंक यू.